श्रोताओं, आप सभी का तहे दिल से स्वागत है 91.2 NIVH hello Doon में और मैं हूं दीपांकर। श्रोताओं, भारतवर्ष एक लोकतंत्र राष्ट्र है जिसकी आज आबादी लगभग एक अरब उनतीस करोड़ है और शायद इसीलिए भारतवर्ष को दुनिया का सबसे अधिक आबादी वाला लोकतंत्र कहा जाता है। भारत में किसी भी अन्य राष्ट्र की तुलना में ज्यादा युवा धन है। आज भारतवर्ष की जनसंख्या का 22% से भी ज्यादा भाग हमारी युवा है और किसी भी देश की जनसंख्या की ताकत होती है उसका युवा वर्ग, जिसके कंधों पर आने वाले समय में समाज का उत्तरदायित्व होता है। और आज एक लंबे समय तक एक भयावह विश्वव्यापी पैंडेमिक से गुजरने के बाद हम हमारी युवा पीढ़ी के कोविड के संदर्भ में उनकी शंकाओं को, उनकी उम्मीदों को और उनकी आकांक्षाओं को समझने की कोशिश करते हुए प्रोग्रामिंग के एक नए विशेष सिलसिले के बारे में बात करेंगे। श्रोताओं, आज हम यंग वॉरियर मुहिम के बारे में बात करने जा रहे हैं, जो भारत के युवाओं की एक संयुक्त पहल है, जिसमें युवा, unicef, शिक्षा मंत्रालय, युवा और खेल मंत्रालय, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय आदि भी शामिल हैं। ये मुहिम आसान कार्यों की एक श्रृंखला में 10 से 30 वर्ष के बीच के 5 मिलियन यानी 50 लाख युवाओं को शामिल करने का प्रयास कर रही है, जिसमें सत्यापित स्वास्थ्य और आवश्यक सेवाओं तक पहुंच को बढ़ावा देना, वैक्सीन पंजीकरण, COVID-19 उपयुक्त व्यवहार और मिथक पर्दाफाश आदि कार्यों के द्वारा युवा स्वयं को और अपने परिवार और समुदाय को इस महामारी से लड़ने के लिए सशक्त करने का प्रयास कर सकते हैं। प्रत्येक युवा 10 और युवाओं को इस मुहिम में शामिल होने के लिए प्रेरित कर सकता है, जिससे हम मिलकर 5 करोड़ परिवारों को सकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकते हैं। भारत COVID-19 की विनाशकारी दूसरी लहर के संकट का सामना कर रहा है, लेकिन इस विषम परिस्थिति में भी भारत के 300 मिलियन से अधिक युवा एक आशावादी कल का निर्माण करने के योग्य है। युवा बदलाव लाना चाहते हैं और प्रदर्शित करना चाहते हैं कि वे सही समर्थन के साथ नेतृत्व करने में सक्षम हैं और युवा COVID-19 के खिलाफ भारत की लड़ाई में सक्रिय भूमिका भी निभा रहे हैं। मुहिम के एक हिस्से के रूप में युवा के साथ साझेदारी में सामुदायिक रेडियो एसोसिएशन यानी CRA हमारे समुदाय के युवाओं को सूचना, शिक्षा और संचार कार्यक्रमों, चयनात्मक संकीर्णता, COVID-19 उपयुक्त व्यवहारों पर युवाओं के लिए क्षमता निर्माण सत्र, टीकाकरण प्रचार आदि के माध्यम से सशक्त करना चाहते हैं। इस प्रोग्राम के तहत हम 6 हफ्तों में 6 एपिसोड्स और 3 नैरोकास्ट सत्र आयोजित कर रहे हैं।
नमस्कार, मैं राजेंद्र नेगी, स्वयं लो विजन पर्सन हूँ और वर्तमान में NIEPVD Dehradun में IT and AT educator के पोस्ट पर कार्यरत हूँ। मैं आपको आज बताना चाहूँगा कि COVID-19 के वैक्सीनेशन के प्रोसेस में अभी मैंने पहला डोज लगा लिया है कोविशील्ड का, और स्वयं ही ऑनलाइन पोर्टल में जाकर मैंने बुकिंग किया और सक्सेसफुली उसको अंजाम दिया। तो मुझे लगता है कि सारे विजुअली इम्पेयर्ड जो भी दृष्टिबाधित है भारत में, स्वयं जाकर ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हैं, क्योंकि यह स्क्रीन रीडिंग सॉफ्टवेयर के साथ पूर्णतः एक्सेसिबल है। तो चलिए आज मैं आपको दिखाता हूँ किस प्रकार से मोबाइल के माध्यम से स्क्रीन रीडिंग सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते हुए आप COVID-19 के वैक्सीनेशन के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। तो चलते हैं मोबाइल में। तो COVID-19 के वैक्सीन के रजिस्ट्रेशन हेतु आपको ऑनलाइन जाना होगा और ऑनलाइन जाने के लिए आप किसी न किसी ब्राउज़र का प्रयोग करेंगे। मेरे मोबाइल में Chrome browser है तो मैं उसका इस्तेमाल करता हूँ।
Chrome.
मैंने क्रोम browser open कर लिया है और उसके बाद मैं Search box में Type कर लेता हूँ CoWIN dot G O V dot in,
Chrome. More options. Showing items 1 to 3 of 12. Search or type web address. Search or type web address. Showing English India QWERTY keyboard. C
C O W I N dot G O V dot in I N और फिर आप गो में क्लिक कर दीजिए।
O W I N N full stop G O full stop I N N N go. 5%. Keyboard hidden. 70%. 80%.
एक वेब पेज खुल जाएगा CoWIN dot G O V dot in का, C O W I N CoWIN. उसके बाद हम
Register sign in on.
Register sign in में पहुंच जाएंगे और वहां डबल टैप करेंगे। इस समय मैं स्क्रीन रीडिंग सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल कर रहा हूं।
5%. 80%.
और उसके बाद फिर नेक्स्ट पेज में
Register or sign in for vaccination.
register and sign in for vaccination, फिर नीचे आएंगे,
An OTP will be sent to your mobile number for verification.
ये OTP send होगा अगर हम मोबाइल नंबर इसमें डालेंगे तो।
Enter your mobile number.
Enter your mobile number, यहाँ पर आप डबल टैप कर दीजिए और उसके बाद है
Showing English India QWERTY keyboard. Showing English India. Back symbol.
ना नंबर Keypad या सीधे नंबर आ गए तो ठीक है, नहीं तो आप नंबर कीपैड में आइए।
Showing symbol keyboard.
उसके पश्चात मैं नंबर इसमें डालता हूँ थ्री
8 3 2
टू, तो मैंने इसमें अपना नंबर डाल दिया है जो भी अपना, और वही नंबर डालें जो आधार से लिंक है, इस बात का विशेष ध्यान दें।
Enter your OTP.
Get OTP, नीचे एक बटन है गेट ओटीपी, उसमें डबल टैप कीजिए।
Showing English India Kuti keyboard. English India Kuti keyboard hidden. Showing English India Kuti keyboard.
अब जो है
168 seconds.
यहाँ ओटीपी की मांग रहे हैं, तो हम अपने मैसेज में चले जाएं।
Showing keyboard messages. Mess. Unread from app. Your OTP to register access count is दो लाख छियासठ हजार तीन सौ पैंसठ. It will be valid for three minutes. Count.
Two six six three six five
Home. Navigation bar.
three six five two six six three.
Enter OTP.
अब मैं यहाँ पर ओटीपी डाल रहा हूँ।
Showing hash. Delete. Delete. Two. Six. Six.
Three
Two. Two. End of field. Delete. Two. Delete. Three. Three. End. Six. Six. Five. Five. End of field. Back.
OTP मैंने एंटर कर दिया और उसके बाद
Keyboard hit.
Verify and proceed.
Verify and proceed यहाँ पर आ रहा है और इसमें डबल टैप कर दीजिए,
Showing English India Kuti keyboard.
आपका Login हो जाएगा।
English India Kuti keyboard hidden.
Account details.
अब यहाँ पर जो है अगर आपने पहले से आप वैक्सीनेट हो, अगर आपने पहले से ही वैक्सीन लगा रखा है तो यहाँ पर इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी।
Raise an issue filled down pointing triangle. Partially vaccinated.
Partially vaccinated, क्योंकि मैंने पहला डोज लगा लिया है,
Left for dose 2. Rajender Singh Negi Ref ID, 35 trillion 609.
नाम भी बता रहा है,
Year of birth, 19, photo ID, ID number, appointment details not, certificate.
सब डेटा आपका सारा information यहाँ पर आ रहा है। Certificate भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो।
Due date the 25th of September. Add member.
अगर मान लीजिए इसमें आप किसी को ऐड करना चाहते हो, वैसे तो हमारा रिकमेंडेशन यही है कि एक आधार और एक ही मोबाइल नंबर हो तो अच्छा है, लेकिन और उसमें एक ही मेंबर ऐड हो तो अच्छा है। फिर भी आप यहाँ पर add Add member का एक ऑप्शन दिया हुआ है, इसका इस्तेमाल करते हैं,
Add member. Register for vaccination. Your photo ID will be verified at the time of your vaccination appointment.
है ना।
Please.
तो फ़ोन आईडी, जो फ़ोन नंबर है वो बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, और आधार नंबर भी।
Photo ID number.
यहाँ पर आपको पूरा अपना Personal detail
Collapsed. Photo name.
Gender.
भरना है, नेम, जेंडर,
Gender.
Not ticked. Not ticked.
है ना, जो भी आपका फॉर्म में है, year of birth, each and everything आपको भरना है।
Year of birth.
उसके बाद Add कर देना है इसमें।
Add.
फिर जो है जब आप नीचे ऐड बटन है वो ऐड कर दोगे तो फिर आपके पास जो है शेड्यूल्ड, है ना, शेड्यूल के लिए आएगा कि आपको कब चाहिए, किस समय आपको वैक्सीनेशन सेंटर में जाना है, तो उसका शेड्यूल आपको बताना है, वो ऑप्शन लेना है और उसके बाद फिर सबमिट कर देना है। तो इसी के साथ फिर आप रजिस्टर्ड हो जाओगे और फिर जिस दिन आपका शेड्यूल आपने सेलेक्ट किया है उस दिन आप जाकर वैक्सीन लगा सकते हो।
Thank you.
तो श्रोताओं, आपने अभी अभी सुना किस तरह से राजेंद्र नेगी जी ने आपको बताया कि आप खुद से बिना किसी की मदद लिए कोविन ऐप पर अपने फ़ोन के ज़रिए, डेस्कटॉप के ज़रिए या लैपटॉप कंप्यूटर के ज़रिए जाकर खुद से खुद के लिए वैक्सीनेशन के लिए रजिस्टर कर सकते हैं और फिर स्लॉट मिलने के बाद वैक्सीनेशन सेंटर में जाकर वैक्सीनेट कर सकते हैं। तो चलिए अभी प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारे आज के गेस्ट से। हमारे गेस्ट हैं मोहम्मद मुजम्मिल जी, जो खुद एक हेल्थ प्रोफेशनल हैं, जो खुद दृष्टि दिव्यांग हैं और उन्होंने कोविड के चैलेंजेस को किस तरह से फेस किया और वैक्सीनेशन का एक्सपीरियंस उनके साथ कैसा रहा, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की बातचीत, आज की मुलाकात उनके साथ और सबसे पहले उनका स्वागत करते हैं। मुजम्मिल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में। Thank you so much अपना कीमती वक्त निकाल कर यहाँ पर आने के लिए।
मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ आपकी पूरी टीम को जिन्होंने मुझे इस स्टूडियो में बुलाया और पर्टिकुलर जो कोविड महामारी का जो ये प्रोग्राम हम आज इसमें बात करना चाहते हैं, इसमें मुझे बुलाया। मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ आपकी पूरी टीम को।
तो मुजम्मिल जी, जो पहला सवाल मैं आज के इंटरव्यू में आपसे करना चाहता हूँ वो ये कि जब से कोविड 19 का पेंडेमिक शुरू हुआ है तब से आपने देखा है कि हमेशा कोविड सेफ्टी मेजर्स के बारे में बताया गया है, कोविड सेफ्टी प्रोटोकॉल के बारे में बात की जाती है, जिसमें समय समय पर हाथ धोना शामिल है, फेस मास्क पहनना शामिल है और एक रूल इसमें शामिल है जिसमें ये बताया जाता है कि आप physical distance, social distance maintain करके चलें, लोगों के आसपास ना जाएं। इन सारे रूल्स की वजह से हमारी लाइफस्टाइल में हमें इस इन्फेक्शन से बचने के लिए काफी सारे चेंजेस करने पड़े, बदलाव लाने पड़े। तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि हमारे जो दृष्टि दिव्यांग हैं उनके लिए इन चैलेंजेस का क्या मतलब है, उन्होंने इन चैलेंजेस को पेंडेमिक जब से शुरू हुआ तब से इन चैलेंजेस को उन्होंने किस तरह से फेस किया और किस तरह से इनके सॉल्यूशंस ढूंढे।
बिल्कुल सर, आपका कहना सही है कि जैसे अगर हम देखेंगे तो पूरी यूथ इस महामारी में बहुत सारे चैलेंजेस फेस कर रहे हैं अभी भी, और जब काफ़ी ज़्यादा पीक पे ये कोविड था तो उसमें भी लोग जो हमारे यूथ थे फेस कर रहे थे। तो इस यूथ में भी हमारा जो दिव्यांगजन लोग थे उनको भी बहुत सारी जो मुश्किलात, बहुत सारे चैलेंजेस जिसको कहते हैं हम, उनको फेस करना पड़ा। अगर इन सारे चैलेंजेस को हम आ, कुछ बिंदुओं में डिस्कस करेंगे तो सबसे अगर पहला जो बिंदु है, एजुकेशन जो सेक्टर था, जो यूथ में जो हुआ है, तो उस एजुकेशन सेक्टर में एक जो यूथ यूथ के साथ जो दिव्यांगजन है, सभी सभी इस एजुकेशन सेक्टर में काफ़ी चैलेंजेस भी हुए और ये हैम्पर हुआ उनको पढ़ाई का जो जितने भी जो भी पढ़ाई लिखाई बिल्कुल अलग तरीके से उनको चैलेंज लेना पड़ा इसको कि हम कैसे पढ़ेंगे और पढ़ाई का जो साधन था वो बिल्कुल अलग हो गया, ठीक है ना।
हम्म। हम्म।
जी।
अगर हम Divyangjan के बारे में बात करेंगे तो सबसे पहले कि कुछ ऐसी परसेंटेज भी थी Divyangjan की जो अपना जो स्मार्टफोन है जिसमें एक टॉक बैक होता है, जो स्क्रीन रीडर है, जो जो भी स्क्रीन पे जो भी कुछ आता है वो बताता है। और ये काफ़ी जो पॉपुलेशन थी Divyangjan की वो इसको सीख नहीं पाते थे या उनको आता नहीं था कैसे चला। तो ये भी एक बहुत बड़ा कॉज था जिनकी जिन जो आगे चल के जो गूगल मीट या कोई भी प्लेटफॉर्म है जिससे वो लेक्चर टीचर्स के सुन सकते थे वो नहीं कर पाए। और जिनको आता भी था वो इस मीट एप्लीकेशन जितनी भी है वो उनको चलाना नहीं आता था, तो वो भी एक बड़ा कॉज था जिससे कि उनकी जो पढ़ाई लिखाई बाधित हो रही थी, ठीक है ना।
जी जी।
और अगर अब ये जिनको आता भी था, अब जैसे टॉक बैक चलाना आता था जिन Divyangjan पर्टिकुलरली जो हम वीआई की बात कर रहे हैं, और जो चलाते भी थे मीट एप्लीकेशन भी चलाते थे, लेकिन एक अलग से माहौल की अपने घर पे एक कमरे में बैठ के क्लास को कैसे उसको लेना, टीचर्स की कैसी बात सुननी है उस वो, क्योंकि एक क्लासरूम का जो माहौल होता है वो एक अलग होता है, और एक माहौल एक घर पे एक कमरे में बैठ के आ, सुनना एक बिल्कुल एक अलग माहौल है।
अलग होता है, जी। जी।
उस माहौल को अडॉप्ट करने के लिए, उस माहौल को एक एजुकेशन डिपार्ट एजुकेशन सेक्टर से अगर हम देखेंगे या पढ़ाई लिखाई के हिसाब से बहुत बड़ा चैलेंज था एक स्टूडेंट को कि उस माहौल को कैसे वो अडॉप्ट करे और अपनी पढ़ाई लिखाई चला सके।
हम्म। हम्म। जी।
तो अगर देखेंगे तो काफ़ी इसमें वक्त भी लगा कि इस चैलेंज को एक्सेप्ट करने में, और फिर भी अभी भी चल रहा है कि बहुत सारे youth अभी भी इसमें
हम्म। हम्म। चेंजेस काफ़ी चल रही हैं, मतलब अडॉप्ट करने की अडेप्ट करने की कोशिश कर रहे हैं चेंजेस के साथ। जैसे आपने कहा कि एजुकेशन के फील्ड में नए ऐप्स को अगर उनको अडेप्ट करना पड़ा खुद को, जैसे जो क्लासरूम टीचिंग के लिए ऐप्स की ज़रूरत होती है, उनको अचानक से उनमें चेंजेस करनी पड़ी, क्योंकि पहले तो स्कूल में जाके पढ़ते थे, पैंडेमिक होने के बाद उनको अचानक से ऐप्स का इस्तेमाल करना पड़ा, चीज़ें वर्चुअल हो गई, पे पढ़ाई शुरू हो गई, क्लासरूम टीचिंग जो है वो वर्चुअल चला गया। तो ऐसे उनको टेक्नोलॉजी से संबंधित चैलेंजेस फेस करनी पड़ी। हमारे जो दृष्टिहीन दिव्यांग भाईजन है उनको टेक्नोलॉजी संबंध टेक्नोलॉजी से संबंधित चैलेंजेस का सामना करना पड़ा। ये तो एक एस्पेक्ट हो गया, एक पार्ट हो गया, एक हिस्सा हो गया पैंडेमिक का।
यहाँ पर मैं एक पॉइंट लाना चाहूँगा कि जब से कोविड पैंडेमिक शुरू हुआ है तब से हमने देखा है कि थोड़े-थोड़े दिनों में इस इन्फेक्शन के फैलाव को रोकने के लिए सरकार ने बारी-बारी से लॉकडाउन लगाया है, बार-बार लॉकडाउन लगाया, कुछ-कुछ देर, कुछ-कुछ हफ्ते लॉकडाउन को बढ़ाया गया, लॉकडाउन को एक्सटेंड किया गया, कई बार रिलैक्स भी किए गए और फिर केसेस को देखते हुए दोबारा से लॉकडाउन को बढ़ाया गया, इस इरादे से कि लोग सुरक्षित रहें, सेफ रहें, अपने घरों में रहें, ताकि इस वायरस के इन्फेक्शन को, चेन को तोड़ा जा सके, है ना। ऐसे केसेस में दृष्टि दिव्यांगजनों को चलने फिरने में, जैसे अपने मोबिलिटी की बात की थी, उस दौरान लॉकडाउन की वजह से किस तरह के चैलेंजेस का सामना करना पड़ा? हमने एजुकेशन की तो बात की, बट आमतौर पे किस तरह के चैलेंजेस को फेस करना पड़ा? चाहे अगर आप किसी ज़रूरत की चीज़ों को लाने के लिए घर से बाहर निकले हैं तब आपको किन तरह की चैलेंजेस का सामना करना पड़ा, या अगर किसी फैसिलिटी की बात करें लॉकडाउन के समय खासकर, आपको क्या लगा कि किस तरह की फैसिलिटीज होनी चाहिए खासकर दृष्टि दिव्यांगजनों के लिए?
जी बिल्कुल सर, जैसे कि लॉकडाउन होते होते गए और कुछ कुछ टाइम के बाद लगातार लॉकडाउन चलता गया, तो उस चक्कर में जो दिव्यांगजन है वो बहुत सारी चैलेंजेस तो आते गए और जो सबसे जो मेन चैलेंजेस थे जिसमें कि डेली लाइफ डेली लाइफ जो है बिल्कुल ही चेंज हो गई।
जी। हम्म। अफेक्टेड हो गई, जी।
हाँ, जिसमें अगर हम पहले ही बात करेंगे खाना पीना, तो खाने पीने की जो ज़रूरियात की जो चीज़ें थी उनको लाना बहुत ही बड़ा चैलेंज साबित हुआ इस चक्कर में।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अब क्या होता था कि अगर मैं अपनी बात करूं, मैं क्या करता था कि या तो मैं किसी को किसी से हेल्प मांगता था कि सर या मैडम जी मेरे लिए ऐसे ऐसे जो ज़रूरियत की चीज़ें हैं वो मेरे लिए लाइए, या तो अगर ऐसा नहीं हो पाता था तो कभी कभी क्या है कि जो ऑनलाइन एप्लीकेशंस होती थी या या जैसे कि हम ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं उसमें भी हम कोशिश करते थे कि कोई चीज़ हम ला लाएं, लेकिन अब लॉकडाउन के चक्कर में वो भी बहुत देर के बाद आती थी।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये बहुत बड़ा चैलेंज था। कभी कभी खाने की जो चीज़ें थी वो बहुत ही मुश्किल से मिल पाती थी दिव्यांगजन को।
हम्म।
और दिव्यांगजन को के साथ साथ बाहर अगर देखा जाए तो बाहर जितने भी यूथ या जितने भी फैमिलीज थी उनको भी यही प्रॉब्लम यही प्रॉब्लम को फेस करना पड़ रहा था लॉकडाउन के दौरान सर।
हम्म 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 हम्म। जी, जेन्युइन बात की आपने, जेन्युइन प्रॉब्लम्स थी, जैसे आपने अ, कभी कुछ ऑर्डर प्लेस किया तो बहुत देर से वो चीज़ें आती थी और फिर उसके लिए वेट करना पड़ता था। अ, मुजम्मिल जी, यहाँ पर अ, एक ज़रूरी बात अ, मैं जानना चाहूँगा, क्योंकि ये जो आप बातें पॉइंट आउट कर रहे हैं ये टेक्नोलॉजी से संबंधित है कि एक ऐप चलाना पड़ता है फ़ोन पे, है ना, ऑर्डर प्लेस करना पड़ता है। कुछ लोग बहुत स्किलफुल होते हैं, जानते हैं किस तरह से ऐप्स को चलाना होता है, किस तरह से ऑर्डर प्लेस करना होता है, ठीक है, लेकिन कई लोग दृष्टि दिव्यांगजन हैं या वैसे नॉर्मल साइटेड लोगों में भी कई बार होता है कि हम बहुत कुछ नहीं कर पाते फ़ोन के ज़रिए, ऐप्स कैसे रजिस्टर करना होता है, कैसे सामान ऑर्डर करना होता है, बहुत लोग नहीं कर पाते हैं। तो अगर दृष्टि दिव्यांगजनों की अगर बात करें तो आपको क्या लगता है कि जहाँ पर ऐसे टेक्नोलॉजी संबंधित प्रॉब्लम्स या समस्याएं आ रही थी कोविड के समय, उनको किस तरह से डील किया जा सकता था?
बिल्कुल सर एक चीज़ मैं बोलना भूल गया बोलना भूल गया।
जी। जी।
तो जैसे कि मोबिलिटी के सेक्टर में जैसे हम घर बैठे शॉपिंग तो कर रहे थे या किसी से हेल्प भी मांग रहे थे, कभी कभी खुद भी जाना पड़ता था।
जी। जी। हम्म।
एज अ मतलब कोई चीज़ लाने के लिए अपने स्टिक से और खुद ही जाना और खुद ही स्टोर पे जाना, तो ये बहुत बड़ा चैलेंज था।
हम्म।
पहले तो एक तो पर्सनल गाड़ियाँ तो हम चला नहीं पाते थे, है ना? और दूसरी बात जो आ, मतलब पैसेंजर वाली गाड़ियाँ थी या जो सिटी बसेस होती थी या ऑटो वगैरह होते थे, वो भी मुश्किल से ही मिल पाते थे, ठीक है ना?
हम्म, जी। जी।
अगर मिलता भी था तो पर्टिकुलर जहाँ पर वो उतारते थे वहाँ से स्टोर जाना है, तो उसके लिए मतलब आसपास अगर देखते थे कोई हेल्प के लिए भी नहीं होते थे, तो बहुत ही बहुत ही बड़ा चैलेंज हुआ करता था उस उस समय।
हाँ।
और लोग हेल्प भी नहीं करते थे क्योंकि एक एक स्टिग्मा बना था कि क्या पता इसको कोविड हो, अगर हो तो हम भी इफेक्ट हो जाएंगे, क्योंकि छूने से तो हो, होता ही है, छूने से तो सोशल डिस्टेंस भी नहीं रहेगी।
हाँ। हाँ। जी। जी। जी।
तो जो हेल्प करना चाहते भी थे वो भी असमर्थ थे उसमें हेल्प न कर, करने से।
हाँ। जी।
तो वो बहुत ही बड़ा एक एक टाइम था जो जिसको हम बैड टाइम कह सकते हैं हम अपनी अपनी लाइफ में।
हम्म हम्म। जी।
तो वो भी एक चीज़ थी, तो उसको काफ़ी समय से हम फेस कर रहे थे, अब काफ़ी कम हो गया ये चीज़।
काफ़ी कम हो गया।
जी सर।
यहाँ पे एक बहुत ही ज़रूरी पॉइंट आपने हाईलाइट की है कि क्योंकि जो कोविड संक्रमण की मेन बात है वो ये कि कोविड छूने से फैलता है, है ना? टच से फैलता है, ड्रॉपलेट्स के कांटेक्ट में आने से फैलता है। जबकि हमारे जो दृष्टि दिव्यांग भाई बहन हैं उनका सारा काम टच से ही बेस्ड है, छूने से ही पता लगता है कौन सी चीज़ कहाँ पे है, और जबकि ये बीमारी बिल्कुल छूने से ही फैलती है। तो ये तो बहुत बड़ा एक चैलेंज हो गया दृष्टि दिव्यांगजनों के लिए। तो इस चैलेंज का आपको क्या लगता है किस तरह से सामना कर किया जा सकता है?
तो बिल्कुल सर, आपका ये जो सवाल है बहुत ही दुरुस्त है।
जी।
जैसे अगर हम मैं अपनी ही बात करूँगा कि जब भी मैं कहीं जाता था तो ये बिल्कुल सारी चीज़ें मैं मैं भी छू के ही जाता हूँ। कोई चीज़ देखनी है उसको पहले हाथ से मैं छूता हूँ कि अच्छा ऐसी चीज़ है, इसको कैसे हैंड मतलब हैंडल करना है, या कोई कई दुकान पे जाना है वहाँ पर दरवाजे को भी बाकायदा छूना ही पड़ता है, ठीक है ना?
हम्म। बिल्कुल। जी।
तो उसके लिए मैं मैं क्या करता था, मैं ग्लव्स टाइप ग्लव्स यूज़ करता था और दस्ताने पहनता था।
हाँ, दस्ताने पहनते थे। जी।
अब उस चक्कर में हमारी जो टचिंग जो स्किल थी वो कम हो जाती थी।
हाँ। जी।
लेकिन अब अब हमारे लिए यही एक एक रास्ता था और स्टिक को यूज़ करना, और स्टिक को मैं एज अ मतलब दो गज की दूरी जैसा भी उसको एक मेजर एक टूल यूज़ करता था।
जी। हम्म। हम्म।
जैसे कि मैं आसपास कोई अगर लोग होते थे तो मैं उसको एज अ मेजरमेंट स्किल एक मेजरमेंट टूल यूज़ करता था।
जी। जी, मतलब आपको उसी से आप अंदाजा लगाते थे कि आपके आसपास लोग कहाँ पे हैं।
अंदाज़ा हाँ लोग कहाँ पर है और मैं अपनी डिस्टेंस बनाए रखूँ उस उसमें।
जी। बनाए रखते थे। जी।
तो जो जो छूने वाली ये जो वायरस है मतलब जो वायरस छूने से ही फैल रहा है तो ये बहुत ही बड़ा चैलेंज था ये हमारे दिव्यांगजन भाई बहनों के लिए।
हम्म। जी। जी। जी जी।
तो बिल्कुल सर।
मुज़म्मिल जी, बहुत जायज़ पॉइंट्स आपने उठाए हैं, बहुत फैक्चुअल बात की है यहाँ पे। हम क्या देखते हैं आमतौर पे जब भी कोई एपिडेमिक या पैंडेमिक होता है या आमतौर भी किसी भी बीमारी के बारे में जब भी हम बात कर रहे होते हैं या कोई भी नई बीमारी जब समाज में फैलती है तो देखते हैं कि हर बीमारी के साथ कुछ मिथ्स, मिसकंसेप्शंस, अंधविश्वास जुड़े हुए होते हैं और कोविड के केस में भी ऐसा ही है।
यहाँ पर मैं एक और बात मोबिलिटी के बारे में कहना चाहता हूँ। जो दिव्यांगजन जो बहनें थी हमारी इस लॉकडाउन के दौरान जिनको हर महीने सैनिटरी पैड्स, सैनिटरी नैपकिन्स की ज़रूरत होती थी, तो एक तो वो एक कंजर्वेटिव बहनें होती हैं या अगर वो किसी को बोल सकते हैं तो एक संकोच करते हैं कि क्या पता ये कैसे, क्योंकि एक ऐसी चीज़ है, एक प्राइवेसी टाइप की एक बात है कि वो कैसे लोगों को बता सके मुझे ये इसकी रिक्वायरमेंट है। तो उनके लिए बहुत ही बड़ा एक चैलेंज हो, होता होता था उस उस समय कि ये सैनिटरी पैड हर महीने लाना है तो कैसे लाएंगे। तो इसके लिए मैं एक, क्योंकि ये प्रोग्राम के माध्यम से भी मैं लोगों से जो हमारी, क्योंकि हम भी इसी सोसाइटी के मेंबर्स हैं, तो मैं जितनी भी हमारी बहनें हैं जो ये प्रोग्राम सुन रही है वो इस चीज़ का एक आसपास देखे कि हमारे आसपास अगर दृष्टिबाधित बहनें जो काम भी कर रही है, जो पढ़ भी रही है, तो उनके लिए एक हम ये चीज़ अवेलेबल कर सकें।
जी।
ये भी एक बहुत बड़ी हेल्प होगी उन लोगों के लिए कि जिनको जो अपना खुद से नहीं ला सकें इस टाइम में।
हम्म। जी। हम्म।
और अभी भी क्योंकि बीच बीच में लॉकडाउन भी हो रहे हैं, तो ये होना चाहिए कि आसपास जो बहनें हैं वो अपने आसपास देखें कि दृष्टिबाधित महिलाएं अगर हैं तो उनको कोई चीज़ ऐसी तो नहीं चाहिए जो जैसे कि अंडरगारमेंट्स है या ऐसी सैनिटरी नैपकिन्स है, इनकी ज़रूरत हो, और उनके लिए अगर वो प्रोवाइड करेंगे तो ये बहुत बड़ा, बहुत बड़ी हेल्प होगी उनके लिए सर।
हम्म। जी, आप बेसिकली कहना चाहते हैं कि लोगों को दृष्टिबाधितों के जो ज़रूरत है उनके प्रति संवेदनशील, सेंसिटिव होना चाहिए। जो दृष्टिवान लोग हैं, जो साइटेड लोग हैं, वो अपने दृष्टिबाधित जो हमारे भाई बहनें हैं, जो इस कम्युनिटी के मेंबर्स हैं उनकी नीड्स के प्रति सेंसिटिव होना चाहिए और खासकर ऐसे पेंडेमिक वाले सिचुएशन में उनको ये देखना चाहिए कि अगर उनको किसी भी चीज़ की ज़रूरत है, जितना संभव हो सके उनकी मदद करनी चाहिए।
जी बिल्कुल सर।
राइट, आगे बढ़ते हैं मुजम्मिल जी और लेते हैं अगला सवाल। हम हमेशा देखते हैं कि जब भी समाज में कोई नई बीमारी के बारे में सुनते हैं या कोई नया पेंडेमिक या एपिडेमिक जब भी आ, समाज में आता है तो उस बीमारी से संबंधित काफ़ी सारे मिसकंसेप्शंस, मिथ्स या भ्रांतियां जुड़ी हुई होती हैं और कोविड के केस में भी बिल्कुल ऐसा ही है। कोविड जब शुरू हुआ था तब इसके बारे में बहुत सारी गलत इंफॉर्मेशन ऑनलाइन सर्कुलेट हुई और सेम चीज़ जब कोविड के लिए वैक्सीनेशन का प्रोग्राम शुरू हुआ, टीकाकरण शुरू हुआ, तो वैक्सीनेशन को भी लेकर लोगों में बहुत सारा डर, मिथ्स, ये सब चीज़ें सुनाई दे रही थी। तो आपको क्या लगता है आज समाज में कोविड को लेकर अगर कोई डर है को या वैक्सीनेशन को लेकर कोई डर है, उसमें ये सुपरस्टिशंस, ये मिथ्स या भ्रांतियों का कितना बड़ा हाथ है, कितना बड़ा रोल है?
जी बिल्कुल सर, अगर देखेंगे तो लास्ट जो पूरा साल गुजरा हमारा कोविड कर्फ्यू में, तो उसमें हर किसी राज्य में एक अलग अलग मिथ्स हो, हुआ करते थे।
जी।
कहीं कहीं पर अगर हम बिहार साइड की बात करें तो वहाँ माता आ रही है, माता को हमने नुकसान पहुँचाया, वो भी अब नुकसान पहुँचा, ऐसे टाइप की सुपरस्टिशियस थी। कहीं कहीं पर कह रहे थे कि आप जो एक चीज़ को जो घर में यूज़ होता है कि जिसे हम कूटते हैं, तो उसको अगर हम खड़ा रखेंगे कहीं पर, अगर वो बिल्कुल खड़ा रहा तो आपको कुछ नहीं होगा।
जी।
तो ऐसे ऐसे बहुत सारे भ्रांतियाँ थी।
अच्छा। जी।
और अगर हम साउथ की बात करेंगे तो साउथ में भी बिल्कुल जब ये जो चीज़ें चल रही थी वैक्सीनेशन की, और वैक्सीनेशन से थोड़ा पहले की बात है कि जब कह रहे थे कि भाई फाइव जी आ रहा है, फाइव जी नेटवर्क आ रहा है, उसकी वजह से ये दिक्कतें हो रही है, जो कोविड है, कोविड जो नाइन्टीन है बिल्कुल कुछ नहीं है, तो इसीलिए ये मंथ ऑफ मई जून के बाद ये बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा।
हम्म। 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 जी।
तो लेकिन गवर्नमेंट सेक्टर का भी बहुत बड़ा इसमें योगदान था, जिन्होंने इसको फिर अवेयर किया लोगों को कि ये फाइव जी की वजह से नहीं हो रहा, ये बाकायदा कोविड एक कोविड नाइन्टीन ही है। कोविड नाइन्टीन की जो फैमिली में एक एक नया मेंबर, एक नया वायरस जुड़ गया है जो बिल्कुल बहुत संक्रमित है और बहुत प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है।
हम्म। हम्म।
तो कुछ लोगों ने समझ आया और कुछ पॉपुलेशन इस सुपरस्टिशियस में अभी भी खैर है और धीरे धीरे ही ये चली जाएगी।
हम्म। हम्म।
अब अगर हम आपका जो सवाल है वैक्सीनेशन के बारे में, तो वैक्सीनेशन बिल्कुल एक अच्छा एक एक रास्ता है जिससे हम अपनी बॉडी को एक इम्यूनाइज कर सके, एक इम्यूनिटी बढ़ा सके, जो आगे चल के जितने भी अब म्यूटेंट बनते आ रहे हैं, तो रिसर्च अब यही कह रही है कि अब जितने भी वायरस का जो म्यूटेशन होगा, जो चेंजेस होगी, अब जिन्होंने वैक्सीन लगाया उनको दिक्कत कम होगी।
जी। हम्म। हम्म हम्म।
और क्योंकि होगा भी तो लेकिन मतलब इतना सीवियर नहीं होगा।
जी।
तो अब इस प्रोग्राम के माध्यम से भी लोगों को अब हमें अवेयर करना चाहिए कि वैक्सीन बहुत ही ज़रूरी है हमारे लिए और क्योंकि अगर एक एक भी वैक्सीन से छूट गया उस वजह से भी बहुत बड़ा एक प्रॉब्लम हो सकता है सोसाइटी में।
हम्म। जी। जी। जी जी। मुजम्मिल जी, आप खुद एक दृष्टि दिव्यांग हैं, आप खुद एक हेल्थ प्रोफेशनल हैं और आपने खुद वैक्सीनेशन लगवाया भी है। जैसे हम सुपरस्टिशंस की बात कर रहे थे, मिथ्स की बात कर रहे थे, आपने भी सुनी कोविड से संबंधित या वैक्सीनेशन से संबंधित मिथ्स के बारे में, लेकिन आप आगे खुद चलकर गए और आपने वैक्सीनेशन लगवाया, खुद को वैक्सीनेट किया। तो आप आज की यूथ को, जिनमें शायद वैक्सीनेशन को लेकर हो या कोविड के इन्फेक्शन को लेकर अगर कोई डर है उनके मन में, तो आप कोई क्या सलाह देना चाहेंगे, क्या मैसेज देना चाहेंगे?
बिल्कुल सर, वैक्सीनेशन इस इस समय में बहुत ही ज़रूरी है अगर देखा जाए तो, ठीक है ना।
जी। जी।
तो अगर मैं अपनी बात करूं, मैंने जैसे वैक्सीन लगाया, ठीक है ना, तो बहुत लोग कहते थे ये it it will cause death और आपको बहुत सारी सीवियर प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है ना।
जी। हाँ। जी। जी।
लेकिन जब हमारे जो वैज्ञानिक है, वैज्ञानिक लोग हैं, इंडिया के भी थे, उन्होंने बहुत दिन रात मेहनत करके एक वैक्सीन वैक्सीन को एक डिस्कवर किया है ना, इसको एक इतनी मेहनत करके लाया, तो उन्होंने रिसर्च बाकायदा की होगी ना।
जी।
तो हम जो एक लेमैन लोग हैं जो इसको कह रहे हैं कि ये एक मतलब एक बहुत बड़ा जहर है हम अपनी बॉडी में इंजेक्ट कर रहे हैं, उनको बिल्कुल पता नहीं इस इस विषय में, लेकिन तब भी वो इसके बारे में बात कर रहे हैं।
जी। हम्म।
तो इसीलिए हम हमें ये सोचना चाहिए, हम हमारा जो भी काम है, हम अपने काम के लिए हमें पता है नॉलेज, लेकिन जो चीज़ जैसे डॉक्टर लोग हैं या या आपके वैज्ञानिक हैं, उनकी उनकी अपनी रिसर्च है, इसीलिए हमें उन पे अब भरोसा करना चाहिए और वैक्सीन लगाना चाहिए।
जी। हम्म।
जब मैंने पहली डोज वैक्सीन की ले ली और उससे आ, मुझे सिम्टम्स बिल्कुल नहीं हुए, तो मैं अपनी बात करूँगा, कोई सिम्टम नहीं हुए, और तब भी मैं वहाँ पर फाइव फाइव से टेन मिनट्स में बैठा उस जहाँ पर मैंने वैक्सीन लगाई थी, तो उस समय भी मुझे कुछ फील नहीं हुआ और मैं बाकायदा फिर घर चला गया और जो भी अपनी रोज़मर्रा की जो जो काम होते हैं वो मैंने बखूबी किए।
जी। ओके। हम्म। जी। जी। जी।
तो इसीलिए मैं ये यूथ को कहना चाहता हूँ कि वैक्सीन लगाएं और इस महामारी को रोकने के लिए अपना अप, अपना कंट्रीब्यूशन दें।
कंट्रीब्यूशन दें, अपना योगदान दें।
बिल्कुल सर।
जी जी मुजम्मिल जी, बहुत बहुत शुक्रिया इतनी डिटेल में आपके एक्सपीरियंसेस के बारे में बताने के लिए, और सुन के काफ़ी अच्छा लगा कि आपका वैक्सीनेशन का जो एक्सपीरियंस है वो काफ़ी पॉजिटिव रहा है।
जी
हमारा ये जो प्रोग्राम है इसके ज़रिए हम समाज के एक पर्टिकुलर समुदाय के बारे में बात करना चाहते हैं और वो समुदाय है हमारे यूथ। हमारे दृष्टि दिव्यांग समुदाय में जो हमारे यूथ है, हमारे जो बच्चे हैं, एडोलसेंट्स हैं या टीनेजर्स हैं, उनके बारे में हम बात करना चाहते हैं। हम विशेषकर ये जानना चाहते हैं कि जब से कोविड पैंडेमिक हुआ है पेंडेमिक ने उनके ऊपर किस तरह का असर डाला है, उनको किस तरह से अफेक्ट किया है। आज क्या पेंडेमिक को लेकर उनके मन में डर है, शंका है, मिसकंसेप्शंस हैं, वो वैक्सीनेशन के बारे में क्या समझते हैं? क्योंकि हम मानते हैं समाज का जो यूथ होता है, जो युवा वर्ग होता है, आने वाले समय में समाज की जिम्मेदारी उसी के कंधे पे होती है, वही होता है जो समाज को आगे लेके जाता है। इसीलिए आज कोविड के संदर्भ में मुजम्मिल जी आपसे मैं ये जानना चाहता हूँ कि आज के डेट में कोविड पैंडेमिक को एक डेढ़ साल देखने के बाद युवा वर्ग के लिए क्या रोल होना चाहिए, युवा वर्ग इस पेंडेमिक को किस तरह से देखती है? क्योंकि हम इस प्रोग्राम के जरिए युवा वर्ग को एक नाम दे रहे हैं, एक, एक टर्म एसोसिएट कर रहे हैं जिसको हम कह रहे हैं YOUNG WARRIORS. YOUNG WARRIORS यानी योद्धा कह रहे हैं हम उन्हें, और एक योद्धा की तरह हम चाहते हैं कि युवा आगे निकल कर आए, कोविड के बारे में जो भी भ्रांतियाँ हैं, मिसकंसेप्शंस हैं, लोगों को उनसे दूर करें, समाज को सही रास्ता दिखाए। तो एक युवा होने के नाते आप क्या समझते हैं कि पेंडेमिक के संदर्भ में युवा की आज क्या ड्यूटीज हैं, क्या रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं?
बिल्कुल, जो आपने टर्म यूज़ की है यंग वॉरियर, बिल्कुल सही है।
जी।
अगर हम पिछले साल में देखेंगे तो यही जो युवा थी, यही कुछ अपने दोस्त वगैरह अपने आ, साथ लोगों की हेल्प कर रहे थे।
जी।
कोई जैसे कहीं कहीं पर न्यूज़ में आता था <clears throat> कि वो अप, जो भी कोई नीड्स होती थी वो उनको घर घर से डोर टू डोर पहुँचा देते थे।
हम्म हम्म।
और अगर हम कोविड की बात करेंगे तो इसमें भी उनका बहुत बड़ा रोल है। अगर लोगों को वो अवेयर करें और खुद भी वो समझें कि ये जो जो COVID-19 है कि बहुत बहुत बड़ी एक बहुत बड़ा चैलेंज है सोसाइटी में। अगर हम वैक्सीन करेंगे और वैक्सीन करने से हम अपने आप को भी बचा सकते हैं और अपनी फैमिली मेंबर्स को भी बचा सकते हैं।
जी।
तो इसीलिए ये जो युवा है ये तो मेन एक हमारा एक पिलर है सोसाइटी का।
सोसाइटी का। जी जी जी।
जी जी सर।
मुजम्मिल जी, आज जैसे मैंने कहा कि कोविड के संदर्भ में आपको क्या लगता है कि ये सेकेंड वेव चला गया है थोड़ा सा, और हालाँकि थोड़ा सा अभी भी डर है क्योंकि हमारे जो साइंटिस्ट्स हैं, हमारे जो हेल्थ प्रोफेशनल्स एक्सपर्ट्स हैं, वो कह रहे हैं कि शायद एक थर्ड वेव भी आ सकता है। इस समय थोड़ा सा माहौल जो है वो डर का है, लोग हालाँकि घर से बाहर निकल रहे हैं लेकिन फिर भी लोगों में थोड़ा सा डर अभी भी है। तो ऐसे में आपको क्या लगता है आज के डेट में युवा किस तरह का रोल ले सकती है समाज को कोविड के बारे में जागरूक कराने के लिए, अवेयर कराने के लिए? किस तरह के रोल्स युवा, इस टाइटल को अगर हम ध्यान में रखें YOUNG WARRIORS, तो उनको किस तरीके के रोल्स आज समाज में लेने चाहिए?
बिल्कुल सर, जैसे कि युवा आजकल काफ़ी ज़्यादा परसेंटेज में सोशल नेटवर्क साइट चलाती हैं।
जी।
वो इस साइट का भी अगर पॉजिटिव का पॉजिटिव यूज़ करें कि ऐसे ट्रेंड्स मतलब शुरू करें जिससे कि लोगों को अवेयर हो कि वैक्सीन के प्रति और जितनी भी सुपरस्टिशियस जो अभी भी स्टिग्माज है अलग अलग सोसाइटीज़ में अलग अलग राज्यों में तो उसको कम करने के लिए काफ़ी अच्छा प्रयास कर सकते हैं जो आज के युवा।
हम्म। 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 सोशल मीडिया की मदद से।
बिल्कुल सर।
जी, सोशल मीडिया तो एक पार्ट हो गया, लेकिन सोशल मीडिया जाहिर सी बात है बहुत पावरफुल मीडियम है आज के डेट में, उसका इस्तेमाल तो बिल्कुल करना चाहिए, लेकिन सोशल मीडिया को छोड़ के अगर घर से बाहर निकलकर सोसाइटी में, अपने कॉलोनी में, अपने एरिया में आसपास के लोगों को, परिवार के लोगों को जागरूक अगर कराना है, पॉजिटिव चीज़ें बतानी है, कोविड किस तरह से कोविड के चेन को तोड़ा जा सकता है, किस तरह से पर्सनल हाइजीन का ध्यान रखकर इसके संक्रमण को आगे बढ़ने से रोका जा सकता है, तथा किस तरह से वैक्सीनेट करना चाहिए, तो इन चीज़ों के लिए किस तरह के कदम उठाए जा सकते हैं आपको लगता है?
मुझे लगता है जैसे यु, युवा जन है <clears throat> वो क्या कर सकती है अपनी जो सोसाइटी है उनकी जैसे आपने बताया कि सोसाइटी में जाके अवेयर कर सकते हैं वो सबसे पहले जो अपने फ्रेंड सर्कल है अपने फ्रेंड सर्कल में एकदम पहले बात करें वैक्सीनेशन के प्रति हाइजीन के प्रति तो उसके बाद वो आगे चल के जितने भी वो फ्रेंड सर्कल है अपने अपने फैमिलीज में चली चले जाएंगे तो उसमें काफ़ी सोसाइटीज़ अवेयर हो सकती है कि जो वैक्सीन है बहुत ही इम्पोर्टेंट है इस COVID-19 की जो चेन है उसको तोड़ने के लिए।
जी। जी। जी।
ठीक है ना?
जी। और ये बात खासकर यहाँ पर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि आपने खुद बताया कि आप खुद अपने आप जाकर आपने वैक्सीनेट किया है और आपके जो एक्सपीरियंसेस है वैक्सीनेशन के बाद वो काफ़ी पॉजिटिव रहे हैं।
जी बिल्कुल सर। दीपांकर जी, मैं COVID-19 जो चैलेंजेस की बात हम कर रहे हैं उसमें एक और चीज़ मैं जोड़ना चाहता हूँ, जो दिव्यांगजन को ये जो चैलेंज था ये फेस करना पड़ा इस इस संदर्भ में कि जो एम्प्लॉयमेंट जो थी, जो सेल्फ एम्प्लॉय जो लोग थे दिव्यांगजन, जिसमें दृष्टि दिव्यांग भी थे और ऑर्थोपेडिक हैंडीकैप भी थे इसमें, तो उनको जॉब्स को रोकना पड़ा, जॉब चली गई क्योंकि वो खुद से अपना अपना लाइवलीहुड चलाते थे।
हम्म। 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 हम्म।
फॉर एग्जांपल कि रेल ट्रेन में वो अपना कुछ ना कुछ चीज़ें बेचते थे और अपनी लाइवलीहुड चलाते थे। या ऐसे भी दिव्यांगजन थे जो डोर टू डोर अपना स्पा की जो सर्विसेज प्रोवाइड करते थे, उनकी भी जो जॉब्स थी वो चली गई।
हम्म।
और मुझे उम्मीद है कि अब जो सिचुएशन है ये कोविड की, ये चेंज हो जाएगी और जितनी भी पहले प्रॉब्लम्स हुआ करते थे वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएंगी और जो दिव्यांगजन है जो रोज़गार के नए नए अवसर वो ढूंढे और अपना रोज़गार में फिर से अपनी अपना योगदान दे, अपने अपने लिए और अपने घर के लिए योगदान देते रहें। और एक और चीज़ मैं साथ में जोड़ना चाहता हूँ चैलेंज के संदर्भ में, जो भी चैलेंज की बात हम कर रहे हैं, क्योंकि एक बहुत बड़ा एक महामारी जो चीज़ थी ये एक बहुत बड़ा चैलेंज ही साथ में था।
हम्म।
और इसमें क्या है कि हर तरीके से दिव्यांगजन या साथ में पूरी की पूरी जो यूथ थी, युवा पीढ़ी थी, फेस कर रही थी। इसमें एक और चीज़ थी कि साइकोलॉजिकल जो पर्सपेक्टिव था, क्योंकि घर पे रहना, बात किसी से नहीं करनी है, अगर किसी को कोविड पॉजिटिव जो फैमिली में था उसको अलग रखना, ये जिसको हम आइसोलेशन कह रहे थे एक टर्म में, है ना, तो ये सारे के सारे वजह से एक डिप्रेशन में एक मतलब एक युवा पीढ़ी चली गई, जिसको बहुत सारे प्रॉब्लम्स हुए कि नींद नहीं आती थी या फिर भूख नहीं लगती थी या फिर अपने ही अपने मन में सोचते रहे कि क्या होगा अब अंत है।
हम्म। जी जी। जी। हम्म। हम्म।
तो ऐसी सारी चीज़ों की वजह से वो डिप्रेशन में भी चले जाते थे। और सरकार का भी धन्यवाद करना चाहता हूँ कि उन्होंने बहुत सारे जो वेबिनार्स और बहुत सारे अवेयरनेस प्रोग्राम चलाए इस इस संदर्भ में कि उसमें एक वाणी का भी एक था कि लोगों की लोगों को घर बैठे ही एक साइकोलॉजिस्ट से बात करने का एक अवसर मिला। तो अपनी प्रॉब्लम को बता रहे थे कि मुझे ऐसे ऐसे सिम्टम्स आ रहे हैं, तो साइकोलॉजिस्ट अपना अपने तरीके से उनको ट्रीट कर रहे थे।
हम्म हम्म।
तो बहुत ही अच्छा जो सिस्टम सरकार ने भी बनाया, क्योंकि
हम्म हम्म। बनाया था सरकार ने। जी जी जी। एक हेल्पलाइन के ज़रिए घर बैठे लोगों को साइकोलॉजिस्ट के ज़रिए कांटेक्ट करवाया और ताकि उनकी समस्याओं का समाधान हो सके, सोल्यूशन हो सके।
जी जी जी।
जी जी। मुजम्मिल जी, वाकई में आज के इंटरव्यू में आपके साथ बात करके कोविड के बारे में या वैक्सीनेशन के बारे में बहुत सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स सामने आ रही हैं और मुझे वाकई में बहुत अच्छा लग रहा है आपसे बात करते हुए। लेकिन आज के इंटरव्यू को ख़त्म करने से पहले जाते जाते मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि एक दृष्टि दिव्यांग होने के नाते, एक हेल्थ प्रोफेशनल होने के नाते आप आज की युवा पीढ़ी को, आज के YOUNG WARRIORS को क्या एडवाइस देना चाहेंगे, क्या सजेस्ट करना चाहेंगे?
जी बिल्कुल सर, मैं आ, कुछ कहना चाहता हूँ युवा पीढ़ी को। तो सबसे पहले अगर आजकल की जो युवा पीढ़ी है उनको पहले तो एक कुछ ग्रुप्स बनाने चाहिए, जैसे पहले भी बना रहे हैं, लेकिन एक एक मास स्केल में होना चाहिए।
जी। हम्म।
हर किसी सोसाइटी में जितनी भी जो टीनेजर्स हैं उनको एक एक ग्रुप बनाना चाहिए जिसमें वो बाहर जाएं और बाहर देखें कि कहीं पर किसी को अवेयर अवेयरनेस की ज़रूरत है। क्योंकि एक तो होता है कि सुपरस्टिशियस जो बिलीफ्स आ रहे हैं, एक मतलब बहुत प्रकार की चीज़ें आ रही है कि ये करने से ऐसा होगा, वो करने से ऐसा होगा।
हम्म।
इस अगर ये चीज़ों को हम स्किप करें, क्योंकि युवा पीढ़ी ऐसी है जो समझा सकें, जो अवेयर कर सके, क्योंकि एक वार्म ब्लडेड होते हैं, है ना, तो तो वो एक क्योंकि वो कर सकते हैं इस चीज़ को और लोगों को समझा सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
और जिस वजह से कि अगर एक एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन लोगों को पहुँचे कि हमें हाइजीन मेंटेन करना है, हमें हाथ धोने, मास्क लगानी है, दो गज की दूरी रखनी है, तो इस वजह से काफ़ी COVID-19 की जो प्रॉब्लम हो रही है और आगे चल के हमें डर भी है लोगों में कि क्या पता तीसरी वेव भी आए और क्या होगा, तो अगर एक एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन लोगों के पास चली जाएगी तो हम बच सकते हैं आगे की जो भी प्रॉब्लम्स होने वाली हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो क्योंकि अगर अगर हम जो मेन चीज़ें चीज़ों को हम साइड में करके जो सुपरस्टिशियस बिलीफ्स को हम पकड़ के हम उसको फॉलो करेंगे तो उससे बहुत जो पिक्चर है बिल्कुल ख़राब हो जाएगी।
हम्म।
इसीलिए युवा पीढ़ी को आगे आना चाहिए, लोगों को अवेयर करना चाहिए और लोगों की जो भी कहीं पर अगर अपना हेल्प कर सकते हैं, जैसे ची, चीज़ें वीज़ें लाने में भी अपनी सोसाइटी में तो कर करना चाहिए, तो जिससे कि एक अलग से उनको एक हैप्पीनेस मिलेगी, एक दिल दिल उनका बिल्कुल खुश होगा, एक एक ऐसी पीसफुल एक स्टेट होगी जिससे वो आ, आ, बहुत फ़ायदा मिलेगा उनको भी।
हम्म हम्म। हम्म।
क्योंकि जैसे कि हम किसी को हेल्प करते हैं तो हमें भी उसका एक अलग से एक फीलिंग मिलती है।
जी। एक फुलफिलमेंट, एक संतोष, संतुष्टि होती है मन में।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
जी मुजम्मिल जी, आपने बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हाईलाइट किए यहाँ पे। एक तो आपने अवेयरनेस की बात की कि युवा को चाहिए कि आज वो एक्टिवली कोविड के इन्फेक्शन को रोकने के लिए या वैक्सीनेट लोग जाके करें, इस इस बारे में उनको एक्टिवली इन्वॉल्व होना चाहिए समाज में, ग्रुप्स के साथ या सोशल मीडिया का इस्तेमाल करके भी उनको एक्टिवली अपनी जो आ, अपना एक रोल अदा करना चाहिए समाज में कोविड को आगे बढ़ने से रोकने के लिए। आपने यहाँ पर बहुत ज़रूरी पॉइंट हाईलाइट किया कि एक सही और करेक्ट इन्फॉर्मेशन होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि करेक्ट इन्फॉर्मेशन या स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन के ज़रिए भी हम एक बीमारी से लड़ सकते हैं। ये भी एक इंस्ट्रूमेंट होता है एक बीमारी से लड़ने का, क्योंकि अगर आपके पास करेक्ट इन्फॉर्मेशन है तो आप सही प्रिकॉशंस लेंगे, सही रूल्स मानकर चलेंगे और उससे भी आप किसी बीमारी के फैलाव को, इन्फेक्शन को रोक सकते हैं, उस बीमारी के साथ फाइट कर सकते हैं। मुजम्मिल जी, आपके साथ बात करके बहुत अच्छा लगा, बहुत सारी पॉइंट्स, ज़रूरी बातें आज आपके साथ बात करके हमें जानने को मिला और मुझे उम्मीद है कि हमारे दृष्टि Divyangjan भी आज के इंटरव्यू को सुनने के बाद इस इंटरव्यू के जरिए मिले इन्फॉर्मेशन का लाभ उठा पाएंगे, इससे काफी मदद ले पाएंगे। मुजम्मिल जी, हमारे स्टूडियो में आने के लिए एक बार आपका बहुत बहुत शुक्रिया, हमारे साथ टाइम स्पेंड करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
मुझे बुलाने के लिए मैं आपकी पूरी टीम को बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ और शुभकामनाएं प्रदान करना चाहता हूँ।
बहुत बहुत शुभकामनाएं मुजम्मिल जी, आपका यहाँ पर आने के लिए एक बार फिर से शुक्रिया। श्रोताओं, आज के लिए बस इतना ही, पर अन्य प्रोग्राम के लिए आप सुनते रहिए NIVH Hello Doon 91.2। नमस्कार।
तो श्रोताओं, आप सुन रहे थे unicef और CRA यानी Community Radio Association के सहयोग से बना YOUNG WARRIORS मुहिम पर एक विशेष कार्यक्रम। अगर आप भी यंग वॉरियर बनना चाहते हैं तो आप इस मुहिम से जुड़ सकते हैं और अपना योगदान दे सकते हैं। इस अभियान से जुड़ने के लिए आप अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो श्रोताओं, YOUNG WARRIORS बनने के लिए आप व्हाट्सएप पर जाएं और YWA टाइप करें और इसे नौ छह पाँच शून्य चार एक चार एक चार एक पर भेज दें और आपको रजिस्टर करने और कार्यों को करने के लिए प्रेरित किया जाएगा। इसी तरह आप टेलीग्राम एप्लीकेशन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। टेलीग्राम पर जाएं और यू रिपोर्ट इंडिया टाइप करें, अंग्रेजी अक्षर यू रिपोर्ट इंडिया एक साथ टाइप करें, सर्च करें, उसके बाद स्टार्ट पर क्लिक करें और पंजीकरण प्रक्रिया का पालन करें। इस मुहिम से जुड़ने के लिए आप फेसबुक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फेसबुक पर जाएं और यू रिपोर्ट इंडिया के लिए खोजें, सेंड मैसेज पर क्लिक करें, YWA टाइप करें और सेंड कर दें। जिन लोगों के फोन्स पर व्हाट्सएप या दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स या फिर इंटरनेट की सुविधा नहीं है, वो भी इस मुहिम से जुड़ सकते हैं। इस मुहिम से जुड़ने के लिए आप शून्य आठ शून्य छह छह शून्य एक नौ दो दो पाँच पर मिस्ड कॉल दे सकते हैं। श्रोताओं, इसके साथ साथ आप फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर मैं एक हैशटैग यंग वॉरियर हूँ पोस्ट कर सकते हैं और अपने पांच दोस्तों को टैग कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। दीजिए अपने होस्ट और रेडियो दोस्त दीपांकर को इजाजत। तो हमारी अगली मुलाकात तक सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए और सुनते रहिए 91.2 NIVH Hello Doon।